तो हेलो माई यूटूब फैमिली कैसो आप सब लोग आप सब लोग बढ़िया होंगे बढ़िया ही रहना सो वीडियो कर देना लाइक एंड चैनल को कर देना सस्क्राइब आपका भाई आज निकल चुका है आपके लिए न्यू वीडियो शूट करने के लिए और टाइम की ब आपनर के लिए भाई भी कंटेंट शूट कर लेंगे अपनी न्यू बाई का तो मैं सोचा दोनों भाई हम वीडियो सूट कर लें विक्रम भाई थोड़ा आज कल बिजी रहते तो निसे मैं नहीं पूछा कर कोई बात नी पिक्रम मैंसरी मुलाकात होते रहती है तो आज मैं तो आज मैं आपको अपनी बाइक में जो मैंने अभी तक मॉट्स करवा लिए उन सब के बारे में मैं आपको बताने वालू तो इस व्लोग में आपको मोटर व्लोग प्लस मैं थोड़ आप से खड़े हो के बातचीत करूगा आपको दिखाऊंगो ही मैंने क्या कैस में वक वाली है बाइक में तो लगाते हैं आपे साइड में आपे रुखते हैं बाइक को लगाते स्टैंड पे देन आप से करते हैं बातचीत कि अखी हां बाइक एंट बाइक कर से करते हैं अच्छुट को अगिक वैच्छट अपने शाहिल वाही और साहिल वाही क्या आल चाल संडवया पे तुम मिले निए उस तयार में तूम पलाया था वाई बहुत मज़ा था इस सवाली संडेरड वे तो मैं आने से हैं तो फाइनली गाई पॉच चुगे अपनी लोकेशन पर और मैं आपको बतातूं कि मैंने क्या कि अपनी बाइक में मॉट्स करवा हैं तो यह देख रहे हो आप अपनी पुल्सर N160 जो कि है 2024 का मोडल और इसमें मैंने फ्रेंट में लगवाया है वाईजर यह देख सकते हैं और यहां पर नंबर प्लेट का स्टैंड लगवाय था मैंने जो कि हाँ पर इदर जो मरगाट है उसमें लगके जो स्टैंड हो कर चुक कि इस वाली बाइक में रूद्रा 2.0 में भी इंस्टॉल करवा देने चाहिए देख सकते हैं और साथ में फुल बाइक को मैंने लामिनेट करवा दिया विद ब्लैक स्मोक यह चक कर सकते हैं आप यह देखो यह लामिनेशन हो रही है चितनी भी है और साथ की साथ मैंने इसम अब मैंने केरियर के उपर लगवाया है टॉप रेक टॉप रैक के उपर अपना आगा है टॉप बोक्स और जो आप यह देखे हो इंडिकेटर इंडिकेटर मैंने ब्लैक स्मोक लामिनेशन करवाई है और इसमें लिद लगवा दिया मैं आपको इसका फोकस भी दिखाता मैं लाइट्स वगर है सबका और मिरर पर मैंने बारेंड मिरर लगा दिए देख सकते आप छोटे-छोटे और यहां पर यह मुबाईल होल्डर अब मैं आपको दिखाता हूं फ्लैशर का लुक कैसा निकरता हो आता है तो यह गाइस चेक करो यह अपने फ्लैशर का लुक है है फ्रेंट्स से कुछ ऐसा सा और वाइजर कितना कूल लग रहा है और यह इसकी डियारेल जो काफी सही लगती है मैं आपको एक बार इगनीशन ओन कर यह दिखाता हूं और यह ओन ही है शैद से नहीं ओन है यह जैक करो इसकी लाइट देखो कितनी गजब लगती है सामने स और मैं आपको फॉग लाइट ओन कर यह दिखाता हूं यह देखो पहले गाई उल्लू वाली लाइट चेक कर लो तो फ्रेंट से कुछ ऐसा सा लुक आता है बाइक का और अब मैं दिखाता हूं आपको दूसरे वाले फॉग लाइम पॉन कर यह जो बाई पूरी दिन में भी दिवाली बना देते यह चेक करो गाई पूरी बाइक को इन्हां इन्हां करता है यह फॉग लाइट का लुक फोकस और अब मैं टॉप बॉक्स की लाइट जा लाइट लाए जाकि रात में राइट करें तो रिफ्लेक्ट तो दूर से कोई राइडर जा रहे है पीछे में र रिफ्लेक्टर में लाइट लगा रहे है जो कभी साही लुक देता है और अपनी बाइक का ही साइट का उच ऐसा लुक है है यहाँ पर मैंने लद्दा का फ्लैग लगा रहा है तो यह है अपनी बाइक का लुक और इसकी जो टॉप स्वीड है सुनने में तो आए कि 140 प्लस टाती है बट अब यह ने भगाई है कि इसकी फॉर्स सर्वीज भी नी होई है और बात की जाए कि अभी तक कितने किलो मेट्र चलियो कि तो मतलब 300 किलो में चलने वाली यह और जासे कि आपको मैंने बता है पिछली वीडियो में की हमारी जल्दी लॉंग राइड होने वाल अब मिलते हैं डारेक्ट मोटर व्लोक सेट अप पर आप से बात सो चलते हैं वीडियो को एंड करेंगे जैसा कि मैंने आपको बता दिया मैंने इसमें यह मॉड्स करवा दिया है सो अब जो इसकी में रिव्यू की वीडियो है जो में रिव्यू जिसे बोलते हैं रिव्यू वीडियो वह मैं आपको जल्दी बना के दूंगा बड़ उससे पहले आप यह वीडियो प्यार दिखाओ जो मैंने वीडियो आपके लिए बनाई है स्पेशली और अब 20 तरिक जब आईगी तम मैं इसकी सर्विस भी करवाने वाला हूं बाइक की और उससे पहले मैं भी मैं आपको लॉंग राइट के बारे बतादू ब्लॉग बना की मैं कहां जाने वाला हूं मैं यही बात है कि बस आपका सपोर्ट चाहिए और कुछ नहीं चाहिए शपोर्ट दिखाथे रहोगे तो आपके मैं बहुत कुछ करता रहूंगा लॉंग राइड भी करते रहेंगे यही बात है कि बस आपका सपोर्ट चाहिए होता है हमें और कुछ नी चाहिए होता तो बाखी गाइज पहुच चुका हूं मैं अब नियर बाइंद लोग मैट्रो सेशन तो इसी वीडियो करता हूं यही पर एंड अगर आपको मेरी बाइक तो ऐसी टूरिंग वाली मोडिफिकेशन अपनी बाइक में सो मिलते जल्दी किसी नेक्स वीडियो में तब तक क्लिए अपना ख्याल लगना टेक क्यार गुद बाई